नमस्कार दोस्तों, CASS Classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आप अच्छे तरीके से पढ़ भी रहे होंगे, HSSC के एग्जाम की तैयारी भी कर रहे होंगे। आपकी उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए एक बार फिर मैं आपके सामने हरियाणा करंट अफेयर की क्लास लेके आया हूं। और इस करंट अफेयर क्लास में हम एक से एक हरियाणा जीके के बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने करवाएंगे, जिसमें आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन होगा बड़ा ही शानदार होगा। वैसे सभी क्वेश्चन बड़े शानदार होने वाले हैं। आप हमारे चैनल के ऊपर दोस्तों नए हैं तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए अब हम हरियाणा करंट अफेयर की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में चर्चित रायसीना की पहाड़ियां हरियाणा राज्य में कहां स्थित है। एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि अभी हाल ही के अंदर जो चर्चित है रायसीना हिल्स, या हम ये भी कह सकते हैं रायसीना की पहाड़ियां, वो हरियाणा राज्य के अंदर कहां स्थित है। तो ऐसा बताया जाता है कि जो सोहना के अंदर, सोहना गुरुग्राम के अंदर जो अरावली की पहाड़ियां फैली है उन्हें किस नाम से भी जानते हैं, तो आप बताएंगे रायसीना हिल्स के नाम से भी उन्हें जानते हैं। सॉरी भाई, रायसीना हिल्स हरियाणा राज्य के किस जिले के अंदर है, तो आप बताएंगे गुरुग्राम में। गुरुग्राम में यदि पूछा जाए कि कहां है तो आप बताएंगे सोहना में। और सोहना के अंदर एक पुरानी कारों की रैली की शुरुआत होती है दोस्तों 1964 में। सोहना के अंदर एक पुरानी कारों की रैली होती है और वो रैली जिसकी शुरुआत कब होता है 1964 में। एग्जामिनर ने बहुत बार HSSC के अंदर ये क्वेश्चन पूछा कि सोहना पुरानी कारों की रैली की शुरुआत कब हुई थी, 1964 में। लेकिन हरियाणा की सबसे बड़ी झील पूछे, हरियाणा की सबसे बड़ी लेक पूछे तो आप बताएंगे दमदमा झील हरियाणा की सबसे बड़ी झील है। और दमदमा झील हरियाणा के कौन से जिले के अंदर है, गुरुग्राम में। दमदमा झील कहां स्थित है, तो आप बताएंगे सोहना के अंदर। और दमदमा झील सोहना में कितने एकड़ भूमि के अंदर फैली है, तो आप बताएंगे 3000 एकड़ में। हरियाणा की सबसे बड़ी झील जिसका नाम दमदमा झील है, जो सोहना गुरुग्राम में है। लेकिन दमदमा साहिब गुरुद्वारा यदि आपसे पूछा जाए तो कुरुक्षेत्र में पड़ता है। सोहना के अंदर एक पुरानी कारों की रैली होती है, उस रैली की शुरुआत कब हुई थी, 1964 में। और इसी सोहना के अंदर एक गर्म पानी का चश्मा है, वो पानी जो सल्फर युक्त बताया जाता है। ऐसा बताया जाता है कि सोहना के अंदर गर्म पानी का चश्मा या गर्म पानी का जो कुंड है, उस कुंड में कोई व्यक्ति यदि स्नान कर लेता है और उसको चर्म रोग वगैरह है तो वो ठीक हो जाते हैं। तो ये याद रखिएगा, रायसीना हिल्स एक्चुअल में जो पहाड़ियां दिल्ली के आसपास में फैली है अरावली की, एक्चुअल में जो पहाड़ियां दिल्ली के आसपास फैली है अरावली पर्वत श्रृंखला की, उन्हें हम रायसीना हिल्स के नाम से जानते हैं। यह भी आपको मालूम होगा कि जो भारत का सबसे बड़ा भवन है जिसका नाम राष्ट्रपति भवन है, और वो राष्ट्रपति भवन भी रायसीना की पहाड़ियों के ऊपर, रायसीना हिल्स के ऊपर स्थित है। और राष्ट्रपति भवन जो दिल्ली के अंदर स्थित है, याद रखिएगा दिल्ली के आसपास में जो अरावली की पहाड़ियां फैली है उन्हें रायसीना हिल्स के नाम से जानते हैं। अरावली की वो पहाड़ियां जो अलवर के आसपास फैली है उसे हर्षनाथ श्रेणी के नाम से जानते हैं। और अरावली की वो पहाड़ियां अरावली की वो पहाड़ियां जो उदयपुर राजस्थान के निकट फैली है उसे जग्गा रेंज के नाम से, जग्गा श्रेणी के नाम से, जग्गा हिल्स के नाम से जानते हैं। तो अरावली की वो पहाड़ियां जो दिल्ली के आसपास में, उन्हें रायसीना हिल्स के नाम से जानते हो। और हरियाणा राज्य में रायसीना हिल्स गुरुग्राम के सोहना के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अभी हाल ही में चर्चित रायसीना हो गया international math olympiad. International math olympiad में राज्य की किस छात्रा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? इंटरनेशनल जो मैथ ओलंपियाड है उसमें हरियाणा राज्य की किस छात्रा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो आप बताएंगे दुर्वा। दुर्वा नाम की छात्रा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। और ये दुर्वा नाम की छात्रा है, इनका संबंध हरियाणा के कौन से जिले से है साथियों? तो आप बता देना इनका संबंध जींद डिस्ट्रिक्ट से है। जींद जिसे हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से जानते हैं, जिसका पुराना नाम जयंती देवी नगर है। याद रखिएगा, पांडवों ने एक जयंती देवी मंदिर बनाया था, उसी मंदिर के पास में एक नगर बसाया था और उसी नगर को जयंती देवी नगर के नाम से जाना गया था। याद रखें सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में किस सप्लाई चैनल द्वारा मारकंडा नदी को सरस्वती नदी से जोड़ा जाएगा? यह क्वेश्चन ये है कि हरियाणा राज्य के अंदर किस सप्लाई के माध्यम से मारकंडा नदी को सरस्वती नदी से जोड़ा जाएगा? तो मारकंडा नदी को सरस्वती नदी से जोड़ा जाएगा कैथल सप्लाई चैनल के माध्यम से। मारकंडा नदी को सरस्वती नदी से किस सप्लाई चैनल के माध्यम से जोड़ा जाएगा? तो आप बताएंगे कैथल सप्लाई चैनल के माध्यम से मारकंडा नदी को सरस्वती नदी से जोड़ा जाएगा। सभी साथी याद रखें, जो भी हमारे साथ नए स्टूडेंट जुड़े वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में 82वीं 82 राष्ट्रीय टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन कहां किया गया? हरियाणा राज्य के अंदर 82वीं टेबल टेनिस जो प्रतियोगिता है, राष्ट्रीय टेबल टेनिस प्रतियोगिता है, उसका आयोजन कहां किया गया है? तो आप बताएंगे Chaudhary Devilal sports stadium. Chaudhary Devilal sports stadium जो पंचकुला के सेक्टर 3 में है वहां। चौधरी देवीलाल यदि स्टेडियम पूछा जाए आपसे तो आप गुरुग्राम को चुनेंगे, और चौधरी देवीलाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पूछा जाए तो आप पंचकुला को चुनेंगे। पंचकुला के सेक्टर 3 के अंदर चौधरी देवीलाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है। याद रखना है सभी साथियों ने बहुत अच्छे तरीके से, एकदम बेहतरीन तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राज्य सरकार द्वारा भीमराव अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना में वित्तीय राशि 50,000 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? राज्य सरकार भीमराव अंबेडकर योजना जो आवास योजना थी, आवास नवीनीकरण योजना थी, उसके तहत जो लोग हुआ करते थे, उसके तहत उसके दायरे में जो लोग आते थे उनको हरियाणा सरकार 50,000 रुपए की धनराशि देती थी। लेकिन अब वो धनराशि बढ़ाकर कितना कर दी गई है? तो आप बताएंगे 80,000 रुपए कर दी गई है। साथियों कितना कर दी गई है? तो आप बताएंगे 80,000 रुपए कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस स्थान पर इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट संस्थान की स्थापना की गई है? राज्य के किस स्थान पर institute of business management, institute of business management की स्थापना हरियाणा राज्य में किस स्थान पर की गई है? तो गुरुग्राम के दौलताबाद के अंदर, गुरुग्राम के दौलताबाद के अंदर इसकी स्थापना की गई है। याद रखिएगा, दौलताबाद एक विधानसभा, सॉरी एक मतलब हम ये कह सकते हैं बादशाहपुर एक विधानसभा की सीट है गुरुग्राम की, और वहां से राकेश दौलताबाद एक निर्दलीय विधायक है, और राकेश दौलताबाद का जो गांव है उसी के अंदर इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट की नींव रखी गई है। याद रखना बहुत अच्छे तरीके से साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सरकार द्वारा प्रगतिशील किसान सम्मान योजना के तहत प्रथम स्थान पर आने वाले किसान को कितनी धनराशि दी जाएगी? देखो, हरियाणा सरकार जो है, राज्य सरकार है, वो किसानों का जो ये किसानों के ऊपर जो प्रगतिशील किसान है उसको सम्मान राशि देने का प्रस्ताव कर रही है। लेकिन एक बार देखें आप क्वेश्चन के अंदर वो क्या पूछना चाहता है, क्या क्वेश्चन है। राज्य सरकार द्वारा प्रगतिशील किसान सम्मान योजना के तहत प्रथम स्थान पर आने वाले किसान को कितनी धनराशि दी जाएगी? तो आप बताएंगे 5 लाख रुपए की धनराशि उस किसान को दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छे एकदम बेहतरीन तरीके से एक बार देखें नेक्स्ट क्वेश्चन एकदम मस्त तरीके से। संत शिरोमणि गुरु रविदास की 644वीं जयंती राज्य स्तरीय प्रोग्राम का आयोजन कहां किया गया था? संत शिरोमणि गुरु जो रविदास थे उनकी 644वीं जयंती 2021 में मनाई गई, लेकिन वो 644वीं जयंती 2021 में कहां मनाई गई? तो आप बताएंगे मुख्यमंत्री आवास चंडीगढ़ के अंदर मनाई गई थी। चंडीगढ़ जिसके डिजाइनर लीका बुर्जियर थे, हरियाणा विधानसभा का भवन भी चंडीगढ़ में है, उसके डिजाइनर भी लीका बुर्जियर थे, और हरियाणा हाईकोर्ट का भवन भी चंडीगढ़ में है, उसके डिजाइनर भी लीका बुर्जियर थे। और लीका बुर्जियर जो फ्रांस के रहने वाले थे, फ्रांस जिसकी राजधानी पेरिस है, और फ्रांस जिसकी राजधानी पेरिस है वो कौन सी नदी के ऊपर स्थित है? तो आप बताएंगे सीन नदी के ऊपर स्थित है पेरिस शहर। यूनेस्को का मुख्यालय भी पेरिस में है, और कालका से शिमला जो नैरोगेज रेल लाइन है उसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में, विश्व विरासत सूची में कब जोड़ा गया था? तो आप बताएंगे 2008 में जोड़ा गया था। बहुत अच्छे तरीके से याद रखें। लेकिन संत शिरोमणि गुरु रविदास की 644वीं जयंती राज्य में मनाई गई मुख्यमंत्री आवास चंडीगढ़ में, लेकिन उसका आयोजन कब किया गया था? तो आप बताएंगे 27 फरवरी 2021 को उसका आयोजन किया गया था। 27 फरवरी 2021 को उसका आयोजन किया गया था। ये सभी साथियों ने याद रखना है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए राज्य के किस जिले को सम्मानित किया गया? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के सफल कार्य के लिए राज्य के किस जिले को सम्मानित किया गया है? तो आप बताएंगे कुरुक्षेत्र। एक बार क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, क्वेश्चन आपने लिखना है।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत सफल कार्य के लिए राज्य के किस जिले को सम्मानित किया गया है? तो आप बताएंगे धर्मनगरी कुरुक्षेत्र को सम्मानित किया गया है। धर्मनगरी कुरुक्षेत्र को सम्मानित किया गया है। साथियों आप हमारे साथ में बने रहिए, मैं ऐसे ही एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने हरियाणा करंट अफेयर के लेके आऊंगा। आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं, आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले वो वीडियो आप तक पहुंच सके, सबसे पहले आप देख सके और आप दूसरों से अलग बन सके। और हमने तैयारी करनी है और बेहतरीन तरीके से प्रयास करना है। तो साथियों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय हरियाणा, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, वीडियो को शेयर भी करना, लाइक भी करना, कमेंट भी करना। धन्यवाद।